हमने सीखा पहला, हम राशियों की तुलना अनुपात, प्रतिशत, आधी के आधार पर करते हैं दूसरा, प्रतिशत का उपयोग बट्टा, विक्रीकर व ब्याज ग्याद करने में किया जाता है तीसरा, अंकित मुले पर दी गई छूट, बट्टा कहलाती है चौथा, किसी वस्तु को बेचने पर सरकार द्वारा विक्रीकर लिया जाता है विक्रेता द्वारा विक्रीकर को बिल की राशी में जोड़ दिया जाता है पांच्वा, ब्याज दो प्रकार के होते हैं, साधारन ब्याज और चक्रविध्धी ब्याज चट्वा पहला जब ब्याज वार्षिक हो तो A बराबर P गुणित एक धन आर्बटे सो पूरे की घात N दूसरा जब ब्याज की दर अर्ध वार्षिक यानि की 6 माही हो तो कुल राशी A बराबर P गुणित एक धन आर्बटे 200 पूरे की घात N यानि ब्याज की दर आधी वह समय छे माहियों में गिना जाता है